श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद रखता हूं कि आप सब बहुत मजे में होंगे। दोस्तों मैं हूं चिराग दारूवाला, आप सभी के सामने वापस से पेश हो गया हूं वीकली शो लेकर जिसका नाम है धनवाणी। इस शो में हम बात करेंगे कि जीवन में आगे कैसे बढ़े, पैसा कैसे कमाए, तरक्की के मार्ग पर कैसे जाएं। ये एक वीकली शो है और मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा, आग्रह करूंगा कि आप हमारे साथ हर शनिवार को सुबह जुड़िए, जरूर से आपको कुछ न कुछ लाभ होगा। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि आने वाला यह सप्ताह यानी कि दो जून से आठ जून दो हज़ार चौबीस का यह सप्ताह आप सभी के लिए कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। गणेश जी कहते हैं मेष राशि वालों, शुक्र का गोचर आपके जीवन में लग्जरियस चीजें लेकर आ रहा है, यानी कि आप कोई भी कार्य के साथ जुड़े हैं, आप यह समझ लीजिए कि एंटरटेनमेंट फील्ड के साथ जुड़े हैं, ब्यूटी सेक्टर के साथ जुड़े हैं, कोई भी ग्लैमर फील्ड के साथ आप जुड़े हुए हैं, तो यह सप्ताह आपको अच्छे परिवर्तन मिल सकते हैं, आपको ग्रोथ मिल सकता है, आपकी तरक्की देखने को आपको मिल सकती है और सबसे इंपॉर्टेंटली आपका मान सम्मान बढ़ेगा। अगर आप पॉलिटिक्स के साथ जुड़े हैं तो आपको कुछ अच्छे परिणाम भी सुनने को मिल सकते हैं। मेष राशि वालों, यह सप्ताह आपका जीवन ग्लैमर हो जाएगा। हाँ, और इंपॉर्टेंटली अगर आप बड़ी गाड़ी, नई गाड़ी खरीदने का विचार कर रहे हैं, सोच रहे थे, प्लानिंग कर रहे थे, पर वो नहीं हो पा रहा था, तो वो सपना भी आपका पूरा हो सकता है। यह सप्ताह मेष राशि वालों जीवन को और लग्जरियस बनाना आपके किताबों में, आपकी कुंडली में लिखा है, आपकी राशि में लिखा है, तो यह चीज जरूर से ध्यान में रखिए और उसके ऊपर थोड़ा सा वर्कआउट करना शुरू कर दीजिए। वृषभ राशि, गणेश जी कहते हैं वृषभ राशि वालों, स्टेबिलिटी आपको अपने जीवन में यह सप्ताह नजर आएगी। बुधवार का दिन और शुक्रवार का दिन, यह दो दिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब से शुक्र का गोचर हुआ है आपकी राशि में, तो आप यह समझ लीजिए कि धीरे धीरे तरक्की तो आपको देखने को मिल रही है। साथ में सूर्य भी आपके जीवन में परिवर्तन लेकर आ रहे हैं, यानी कि अगर आप नया व्यापार शुरू करने का चाहते हैं, अगर आप एक्सपांशन का विचार कर रहे हैं, अगर आप पब्लिक सेक्टर के साथ जुड़े हैं, तो आपका नेम और फेम दोनों बढ़ सकता है, मान सम्मान बढ़ेगा। और जो लोग मीडिया सेक्टर के साथ जुड़े हैं, जो लोग मार्केटिंग सेक्टर के साथ जुड़े हैं, तो आने वाला यह सप्ताह आपको उसमें भी तरक्की दे सकता है। नई जॉब अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है, खुद का आप स्टार्टअप कर सकते हैं। और जो लोग ऑलरेडी व्यापार कर रहे हैं तो आपको अच्छे इन्वेस्टर्स भी मिल सकते हैं। वृषभ राशि वालों, सप्ताह आपका जबरदस्त रहेगा।
मिथुन राशि, गणेश जी कहते हैं मिथुन राशि वालों आपको दो सी पर ध्यान देना है। वो दो सी क्या है? कम्युनिकेशन और कॉन्टैक्ट्स। आपको अपना नेटवर्किंग बढ़ाना है। और दूसरा कम्युनिकेशन, यानी किसी से भी बातचीत कर रहे हैं तो सावधानी बरतनी है। यह ध्यान रखना है कि कुछ गलत शब्दों का उच्चारण ना हो जाए। अगर यह दो शब्दों पर आपने अपनी पकड़ बना ली तो आप समझ लीजिए कि आपका डंका बजेगा। दूसरा, जो मनमुटाव चल रहा था, जो क्लेश चल रहे थे, जो डिस्प्यूट चल रहे थे, उसका भी अंत आ सकता है। परिवार में प्रेम बढ़ेगा, आपसी प्रेम बढ़ेगा, जीवन साथी के साथ आपके जो संबंध है वो भी सुधरेंगे। मिथुन राशि वालों, सप्ताह पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों के लिए जबरदस्त है। कर्क राशि, गणेश जी कहते हैं कर्क राशि वालों बहुत मेहनत करते हैं, परिणाम नहीं मिलता, तो यह सप्ताह आपको परिणाम मिल सकता है। पर आपको दो चीजें ध्यान में रखनी है कि आपको किसी से कोई भी प्रकार का एक्सपेक्टेशन नहीं रखना है, उम्मीदें नहीं रखनी है। उम्मीदें रखेंगे तो क्या होगा, उम्मीदें टूट सकती है, निराशाओं का सामना करना पड़ सकता है, तो उम्मीदें नहीं रखनी है। दूसरा, आपको अपनी निजी जानकारी किसी को भी नहीं देनी है। आपके जो प्लान्स है, फ्यूचर प्लान्स है, जो थॉट्स है, जो चीजें आपके दिमाग में चल रही हैं कर्क राशि वालों, वो पहले से किसी को भी ना बताएं। बताएंगे तो क्या होगा, काम अटक सकता है, निराशाओं का सामना करना पड़ सकता है। तो यह चीज का खास ध्यान रखिए। पीपल के वृक्ष के नीचे रोजाना शाम को दिया जलाएं और जल अर्पण करें। जल के साथ थोड़ा सा दूध का मिश्रण और काले तिल का मिश्रण अवश्य करें, आपको लाभ होगा। सिंह राशि, गणेश जी कहते हैं सिंह राशि वालों, फाइनेंशियली आपको जो दिक्कतें आ रही थी, पैसों के लिहाज से जो आपको ऑब्स्टेकल्स आ रहे थे, जो स्ट्रेस बढ़ रहा था, वो स्ट्रेस दूर होगा। यानी कि आपकी फाइनेंशियल कंडीशन इंप्रूव होगी। अटका हुआ पैसा मिल सकता है। शेयर बाजार में आपने निवेश किया था, जो रिटर्न्स नहीं दे रहे थे वो अच्छा रिटर्न मिल सकता है। प्रॉपर्टी आप बेचना चाह रहे थे तो बिक सकती है। जमीनों का भी मसला, जो पैतृक संपत्ति, जमीनों का मसला हल होगा। आपके परिवार वालों के साथ जो पैतृक संपत्ति का लीगल डिस्प्यूट चल रहा था उसमें भी आपको अच्छा परिणाम देखने को, सुनने को मिल सकता है। सिंह राशि वालों, यह समझ लीजिए कि फाइनेंशियल स्ट्रेस दूर होगा, मन की शांति होगी। मन की शांति होगी तो आप और भी बहुत सारे कार्य कर सकते हैं। आपको अपनी मजबूताई दिखाने का समय अब आ चुका है। छठी राशि कन्या राशि, गणेश जी कहते हैं कन्या राशि वालों, यह सप्ताह लेडीज का सप्ताह है, घर की औरतों का सप्ताह है, हाउसवाइफ्स का सप्ताह है। जो लोग घर से कुछ कार्य करना चाहते हैं, जो लोग हाउसवाइफ से कुछ भी नहीं कर रहे थे पर कुछ स्टार्टअप करना चाहते हैं, तो यह सप्ताह आप उसका प्लानिंग कर सकते हैं, आप उसके ऊपर विचार करके उसमें आगे बढ़ सकते हैं।
कोई भी प्रकार का रिटेल सेक्टर बिजनेस अगर करना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत बेहतरीन रहेगा। कपड़ों का व्यवसाय करना चाहते हैं तो वो भी बेहतरीन रहेगा। और सबसे इंपॉर्टेंटली आप आर्ट रिलेटेड कुछ कार्य करना चाहते हैं तो कन्या राशि वालों उसमें भी आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। आप जिस भी भगवान में, जिस भी माता जी में मानते हैं उनके नाम की एक बाधा अवश्य रखें, आपको आने वाले समय में अच्छे परिणाम देखने को, सुनने को मिलेंगे। खुशियां आपके घर का दरवाजा खटखटाएगी। सप्ताह आपका जबरदस्त रहेगा। तुला राशि, गणेश जी कहते हैं तुला राशि वालों अभी नहीं तो कभी नहीं। जो चीजें आपके दिमाग में चल रही हैं, जो प्लानिंग चल रहे हैं, उसे कर लीजिए। भरोसे मत बैठे रहिए। भरोसे बैठे रहेंगे तो आपका भरोसा टूट सकता है, मेंटल स्ट्रेस बढ़ सकता है। तो आपको भरोसे रहे बिना खुद के ऊपर भरोसा रखिए, इंडिपेंडेंट होइए और फिर देखिए कि कितना आपको मजा आता है। विदेश जाना चाहते हैं जो स्टूडेंट्स, अब्रॉड जाना चाहते हैं, प्लानिंग कर लीजिए। स्टेप्स अभी से आपको तैयार करने हैं। और जो लोग लापरवाह है करियर के प्रति, तो अब थोड़ा सा आपको अलर्ट होने का समय आ चुका है। अब आपको सावधानी बरतनी है। आपको अपना विजन तुला राशि वालों अभी से क्रिस्टल क्लियर बनाना है, तब जाकर आने वाले समय में आपको इसका लाभ मिल सकता है। सेहत का खास ध्यान रखिएगा। सेहत संबंधित कुछ समस्याएं आ सकती है, लापरवाही ना बरतिए। वृश्चिक राशि, गणेश जी कहते हैं वृश्चिक राशि वालों आपको अब थोड़ा सा जमीन से जुड़े हुए रहना है। आपको अपनी जो जड़ें हैं, जो रूट्स है, उसे मजबूत करने का समय आ चुका है। आपको ईगो नहीं रखना है, अहंकार अपने अंदर से निकाल फेंकिए। अहंकार रखेंगे, ईगो रखेंगे तो काम बनते बनते बिगड़ सकते हैं। दूसरा, मन को शांत रखिए, क्रोध ना करें, क्रोधित ना हो। गुस्सा करेंगे तो आपके काम और भी अटक सकते हैं। तो वृश्चिक राशि वालों मन को शांत रखने के लिए आप ओम सोम सोमाय नमः, यह चंद्र का मंत्र है, और सोमवार के दिन शिवजी भगवान के मंदिर जाकर दर्शन करके गरीबों को कुछ दूध जरूर से दान करिए, डोनेट करिए। उससे क्या होगा, उससे मन की शांति आपको मिलेगी। मन की शांति मिलेगी तो आप बहुत कार्य कर सकते हैं। वृश्चिक राशि वालों सप्ताह आपका अच्छा रहेगा। धनु राशि, गणेश जी कहते हैं धनु राशि वालों यह सप्ताह ट्रैवलिंग का सप्ताह है। यह सप्ताह अगर आप कोई भी प्रकार की यात्रा करना चाहते हैं, चाहे वो धार्मिक यात्रा हो गई, चाहे वो प्रोफेशनल यात्रा हो गई, या तो फिर आप घूमने जाना भी चाहते हैं, तो यह सप्ताह आप प्लानिंग भी कर सकते हैं, यह सप्ताह आप जा भी सकते हैं। वो दोनों चीज इंटर रिलेटेड है, आप यह समझ लीजिए। यह सप्ताह धनु राशि वालों आपको लाभ होगा। अनएक्सपेक्टेड मॉनेटरी गेन्स हो सकते हैं।
पर जो कार्य आपने कर लिया उसके ऊपर ज्यादा विचार नहीं करना है। दूसरा, एक साथ चार कार्य ना करें, एक ही कार्य के ऊपर आप फोकस करें, वो हो जाता है उसके बाद दूसरा करें। अगर एक साथ चार करेंगे तो कहीं ना कहीं आपके काम बिगड़ सकते हैं, कहीं ना कहीं अच्छा परिणाम आपको ना मिले। धनु राशि वालों, आप फेमस भी हो सकते हैं। वो फेमस होने के लिए आपको स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क दोनों करना होगा। आप समझ लीजिए कि कृष्ण भगवान की तरह आपको एफर्ट्स देने हैं, जमीन से जुड़े हुए रहना है और थोड़ा सा स्मार्टली कार्य करना है, तब जाकर आपको मजा आएगा। मकर राशि, गणेश जी कहते हैं मकर राशि वालों, नेटवर्किंग आपको अब बढ़ाना है और नेटवर्किंग बढ़ाना है। जितना आप बढ़ाएंगे उतना आपको मजा आएगा। नए नए लोगों से आप मिलेंगे भी और वो लोग आपको मददगार भी साबित होंगे। यात्रा के योग कम है, पर पेट संबंधित समस्याएं हो सकती है, तो उसके ऊपर खास ध्यान रखिएगा। जंक फूड को अवॉइड करिए, बाहर के भोजन को अवॉइड करिए। हेल्दी फूड, हेल्दी डाइट आप रखिए, आपकी सेहत बेहतरीन हो जाएगी। दूसरा, जो लोग फार्मा सेक्टर के साथ जुड़े हैं, जो लोग इंजीनियर्स हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड है, यह सप्ताह आप अलग अलग मजबूत लोगों को मिल सकते हैं, आपको अच्छे क्लाइंट्स मिल सकते हैं। मकर राशि वालों, पॉलिटिकली भी आपको सपोर्ट मिल सकता है, तो उसके ऊपर भी विचार करिएगा। वो अपॉर्चुनिटीज तो आपको पता ही है कि आपको ही क्रिएट करनी है। कुंभ राशि, गणेश जी कहते हैं कुंभ राशि वालों, जो उतार चढ़ाव चल रहे थे वो थोड़े से चलते रहेंगे, पर आपको अपना मनोबल नहीं खोना है। आपको मेंटली मजबूत रहना है, मेंटली शार्प रहना है, तभी जाके आपको ईश्वरीय सहायता मिलेगी। घर पर बुजुर्गों का ध्यान रखिए, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं, सावधानी बरतें। बच्चों के करियर की जो चिंता थी वो समाप्त होगी, पर शादी करना चाहते हैं जो लोग, अच्छे पात्र मिलने में थोड़ा सा और टाइम लग सकता है। कुंभ राशि वालों, उतावल में, जल्दबाजी में कोई भी निर्णय मत लीजिए और आपको सेल्फिश नहीं बनना है, मतलब ही नहीं बनना है। आपके पास जो भी आता है, जो लोग आपसे जुड़े हुए हैं, आप जिनके साथ जुड़े हुए हैं, जितना हो सके मदद करिए, एक्सपेक्टेशन बिना करिए। आपको सही में कुंभ राशि वालों मजा आएगा, आपको लगेगा कि जीवन में कुछ अच्छा हुआ है। मीन राशि, गणेश जी कहते हैं मीन राशि वालों, यह सप्ताह आपको थोड़ा सा पॉलिशिंग करने की जरूरत है, बटरिंग करने की जरूरत है। जो लोग आपके साथ जुड़े हैं, आपके सीनियर्स के साथ अच्छी तरह बात करिए, कम्युनिकेशन में और पॉजिटिविटी लाए। आप यह समझ लीजिए कि कुछ सपोर्ट से आप बहुत आगे तक जा सकते हैं।
दूसरा, आपके कोवर्कर्स के साथ, आपके सीनियर्स के साथ, आपके एम्प्लॉयज के साथ आपके संबंधों में सुधार आएगा। रिलेशनशिप इंप्रूव होगी, चाहे वो पर्सनल लाइफ हो चाहे वो प्रोफेशनल लाइफ हो। कानूनी मसले सुलझेंगे, लीगल इश्यूज क्लियर्ड होंगे, कोर्ट केस आपके फेवर में भी आ सकता है। दूसरा, मीन राशि वालों यह समझ लीजिए कि स्टार्टअप्स करना चाहते हैं, कोई भी प्रकार का स्टार्टअप आप कर लीजिए, अभी भरोसे बैठे नहीं रहना है, अब शुरुआत कर दीजिए, वरना क्या होगा, ऐसी अपॉर्चुनिटी जो आपको मिल रही थी वैसी ना भी मिले। मंगलवार का दिन बहुत ही बेहतरीन है। मंगलवार के दिन अगर आप कोई भी प्रकार की कोई भी कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं तो आपको लाभ होगा। टीचर्स, जो लोग टीचिंग फील्ड के साथ, जो लोग एजुकेशन फील्ड के साथ जुड़े हैं, उनके लिए सप्ताह ओके ओके रहेगा, पर ज्यादा लोड नहीं लेना है, मन को शांत रखिए। हमें लगता है आपको जरूर से मजा आएगा। अब हम आएंगे कंक्लूजन पर कि ऐसा सभी बारह राशि वाले क्या कर सकते हैं कि जिससे उनको लाभ हो। तो देखिए, एकदम सिंपल रेमेडी है। आपको अपने घर पर रोजाना सुबह और शाम अगरबत्ती और कपूर जरूर से करिए और घर के जो नॉर्थ कॉर्नर है वहां पर आप पूरे घर में अगरबत्ती करके वहां पर वो अगरबत्ती लगाएं जरूर से। और अगरबत्ती कौन सी, चंदन या फिर गुलाब की। कपूर तो नॉर्मल है, पर यह दो जरूर से करिए, आपको लाभ होगा। उम्मीद रखते हैं आप हमारे सजेशंस फॉलो करेंगे। हम नेक्स्ट सप्ताह शनिवार के दिन सुबह इसी समय मिलते हैं। तब तक आप सब खुश रहें और एंजॉय करिए। श्री गणेशाय नमः।